आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे digital electronics जिसके अंदर हम लोग पढ़ेंगे number system और आज हम लोग पढ़ेंगे hexadecimal to binary conversion तो हम लोग number system में hexadecimal number system क्या है binary number system क्या है यह already हम लोग पढ़ चुके हैं तो आज इसे जैसे कि हम लोग hexadecimal में क्या होता है जीरो टु जीरो टु नाइन एड टु यप इस तरह से हम लोग लिपते हैं जीरो टु नाइन एड टु यप 16 और binary में तो या तो जीरो या तो वन दो ही digits यूज होता है ठीक है जीरो वन यहां पर कितने digits यूज होते हैं 16 डिजिट जीरो टु नाइन एड टु यप तो यह already हम लोग पढ़ चुके हैं तो अगर कोई number system hexadecimal में है तो उसका binary number system क्या होगा यह हम लोग सीखेंगे तो सपोज कोई hexadecimal मतलब 16 तो 16 को क्या लिखते हैं 42 का power 4 तो हम लोगों को करना क्या है कोई भी number system number अगर hexadecimal में दिया हुआ है तो 44 का तो उस hexadecimal के प्रतेक digit को क्या करना है उसका 4 bits का binary equivalent लिखना है hexadecimal का number अगर दिया हुआ है सपोज कोई number दिया हुआ है 4 and 3 this is the hexadecimal number system then this is 4 bit binary group में इसको लिखना है इसको लिखना है और तोनों को क्या करना है कमबाइन कर देना है 4 को क्या लिखेंगे 0 1 0 0 this is 4 3 को क्या लिखेंगे 0 0 1 1 this is 3 तो और यह दोनों क्या करेंगे 0 1 0 0 0 0 0 1 1 this is the binary equivalent of this hexadecimal number system एक्जाम्पल लेकर तो शवर क्या सिआए में घ्यक्डेसिम नीकाला तो किस तरह से женщ together है तो सबसे पहले सब का क्या करेंगे परते एक segunda by sophrat तो फोर बी ए सी यह क्या है हेक्साडेसिमल डिजिट को लिखे फिर इसका क्या करेंगे पढ़ते हेक्साडेसिमल डिजिट का फोर बीट का बाइंडरी ग्रूप लिखेंगे फोर का क्या हो जाएगा जीरो वन जीरो जीरो बी बी मतलब क्या होता है हम लोग जानते हैं पढ़ चुके हैं ए मतलब टेन बी मतलब एलेवन एलेवन का फोर बीट में कैसे लिखते हैं एलेवन को किस तरह से लिखेंगे वन जीरो बन वन ठीक है वन जीरो बन वन बी का क्या लिखेंगे one zero one one a को क्या पड़ते हैं तो टेन को बाइंडरी में फोर बीट में कैसे लिखते हैं one zero one zero c c मतलब क्या हो गया 12 c मतलब हो गया 12 तो 12 का बाइंडरी कैसे होता है one one zero zero one one zero zero यह क्या हो गया c का बाइंडरी इक्युवेलेंट फोर बीट्स बाइंडरी इक्युवेलेंट अब सबको क्या करेंगे हम लोग कंबाइंड कर देंगे देन क्या हो जाएगा zero one zero zero one zero one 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 zero one zero one one zero zero this is the boundary equivalent of this hexadecimal number system तो यहां पर क्या लिखेंगे हम लोग zero one zero zero one zero one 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 zero one zero one zero one one zero one zero one one zero क्या हो गया इतना बड़ा क्या हो गया this is the boundary equivalent of this hexadecimal number system four four का क्या करेंगे ग्रूप बनाए तो कितना आना चाहिए four four जा 16 one two three four four जा 16 तो 16 बीट्स यहां पर होना चाहिए one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen fourteen fifteen fifteen sixteen अगर कोई बीट्स अगर गलती से छूट गया तो आप काउंट भी कर सकते हैं तो यह था hexadecimal to binary conversion without point इसमें point कहीं यूज नहीं हुआ है अब हम लोग क्या देख लेते हैं एक point का देख लेते हैं ठीक है क्या करेंगे पड़ते हैं एक साड़ेसिमल नमबर का behind four beats binary four beats का group binary equivalent लिखेंगे four beats binary equivalent यानि थ्री का कैसे लिखेंगे देंगे जीरो का फॉर बिट्स में कैसे लिखेंगे जीरो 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 एंड बीडी मतलब क्या हुए आलेवन 11 मतलब 1011 this is the 4 bits equivalent of this hexadecimal number system ठीक है 4 bits equivalent then अब इसको क्या करेंगे combine कर देंगे 00111010.00001011 this is the binary equivalent of this number system binary equivalent of this hexadecimal number is 00111010.0000001011 this is the binary equivalent of this hexadecimal number number system with point यह point वाला था तो यह था hexadecimal to binary conversion अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दिए चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें